नमस्कार साथियों, ये क्या बीमारी है आप देख रहे हैं। आँख की जो कॉर्निया है, जो श्वेत पटल है, उसकी झिल्ली के अंदर पानी भर चुका है, जिसे हम इस झिल्ली का नाम है conjunctiva. Conjunctiva के अंदर पानी भरने की क्रिया को या फिर conjunctiva की स्वेलिंग को हम कंजक्टिवाइटिस कहते हैं, यानी कि उसका दूसरा नाम है chemosis. Chemosis एक ऐसी रासायनिक क्रिया है जिसके अंदर पशु की आंख के अंदर इरिटेशन की वजह से, फोन बॉडी की वजह से या फिर इन्फेक्शन की वजह से जो conjunctiva है उसके अंदर यानी नेत्र श्लेष्मा के अंदर पानी भरना, फ्लूइड भरने की क्रिया को chemosis कहते हैं। ये आँख में इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है, ये आँख में किसी फोन बॉडी की वजह से हो सकता है या फिर आँख के अंदर एलर्जी की वजह से हो सकता है। तो साथियों, इसकी ट्रीटमेंट क्या है, ये बीमारी कितने दिनों में ठीक होती है, इसको किस प्रकार ट्रीट करना चाहिए, ये सारी बातें इस वीडियो के अंदर बताई जाएगी, तो अंत तक वीडियो में बने रहें। ये प्राय आमतौर पर गाय, भैंस, भेड़, बकरी के अंदर होने वाला रोग है और हम प्राय आमतौर पर ऐसे रोग को देखते हैं। ये रोग किसी वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से या फिर आँख के अंदर एलर्जी की वजह से ये रोग पैदा होता है। इसमें आँख की सफ़ेद परत, जिसको हम झिल्ली कहते हैं, जिसको हम conjunctiva कहते हैं, ये conjunctiva पलकों के नीचे की परत और आँख के सफ़ेद भाग की ऊपरी परत को हम conjunctiva कहते हैं। इस conjunctiva के अंदर फ्लूइड भरने को हम chemosis कहते हैं। तो इस chemosis को रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए? इसके लिए अगर इस प्रकार का रोग पशु में हो जाता है तो उस पशु को की आंख के अंदर में एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग डालनी चाहिए ताकि आंख का सूजन कम हो जाए, एलर्जिक रिएक्शन कम हो जाए और इसके साथ साथ में एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट या एंटीबायोटिक
मेडिसिन डालनी चाहिए। मार्केट में मिलने वाली किटो आई ड्रॉप्स का भी प्रयोग किया जा सकता है। किटो आई ड्रॉप्स के न मिलने पर लिवोफ्लोक्सासिन एंटीबायोटिक और प्रेडनिसोलोन इंजेक्शन की दो तीन बूंदें दिन के अंदर चार से पाँच बार डालने से ये रोग समाप्त हो जाता है।
और इसके साथ साथ राम राम।